हाँ जी भाई, तो क्या हाल चाल, आ गए फिर से वापस। तो भाई इस वीडियो में बात करने वाले हैं भाई कि 12th के बाद ऑस्ट्रेलिया आना चाहिए या फिर अपना बैचलर्स करने के बाद। तो मेरा नाम है Kaif Malik. तो इस वीडियो में ये सारी चीज़ें हम कवर करने वाले हैं। सो अभी तो चलते हैं पहले कहाँ वुलवर्थ कुछ सामान लेने, देखते हैं शायद पनीर चाउमीन बनाने की कोशिश करेंगे। तो उससे पहले अभी चलता हूँ नीचे, देखते हैं सामान क्या क्या है और क्या क्या लेके आना है। So let get started. हाँ जी भाई, तो चाउमीन नूडल्स पनीर नूडल्स बहुत बेकार बने थे, इसलिए मैंने नहीं दिखाए। तो मैं बस खा लिए और पनीर थोड़ा गड़बड़ हो गया था, मतलब कुछ नूडल्स भी गड़बड़ थे और पनीर भी थोड़ा गड़बड़ हो गया था, तो इस चीज़ को मैंने नहीं दिखाया। चलो कोई नहीं, हमारा थर्ड एक्सपेरिमेंट, एक एक्सपेरिमेंट हमारा मतलब एक्सपेरिमेंट नहीं, और एक डिश ख़राब हुई थी, एक दिन बनाई थी मैगी, वो ख़राब हुई थी, फिर रोटी ख़राब हुई और अब ये नूडल्स ख़राब हो गए। ठीक है, तीन चीज़ों का घाटा हो गया। ना घाटा नहीं, मतलब तीन चीज़ें बेकार हुई हैं हमारी, बाकी ठीक बनती है, मतलब अच्छी। ठीक है, तो जैसे कि आप सबने थंबनेल से देख लिया और वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने बता रखा है कि आज हम बात करने वाले हैं कि भाई ऑस्ट्रेलिया +2 करने के बाद आना चाहिए या फिर आपको बैचलर्स करने के बाद आना चाहिए। तो भाई दोनों के थोड़े बहुत प्लस माइनस पॉइंट हैं, तो वो सारी चीज़ें मैं डिस्कस करने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम जो बैंड रिक्वायरमेंट, ठीक है, अगर आप +2 के बाद आते हैं तो बैंड रिक्वायरमेंट आपकी कम होती है एज़ कम्पेयर टू अगर आप मतलब बैचलर्स के बाद आते हैं। ठीक है, तो ये मतलब फॉर श्योर है, आप चाहे कनाडा जाएँ चाहे ऑस्ट्रेलिया, ये दो मतलब ये चीज़ जो है दोनों में एप्लीकेबल है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं भाई कोर्स सिलेक्शन की। तो भाई कोर्स सिलेक्शन जो +2 के बाद जो आता है भाई, तो उसके पास वेराइटी ऑफ कोर्स मतलब सिलेक्शन की मतलब अपॉर्चुनिटी होती है। ठीक है, वो इजीली किसी भी फील्ड में मतलब जा सकता है। बट अगर आप बैचलर्स करके आ रहे हैं ऑस्ट्रेलिया, तो आपको मतलब जिस फील्ड में आपने बैचलर्स करी उसी फील्ड में आपको मास्टर्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। ठीक है, ये मैंडेटरी है, आप इजीली कोर्स चेंज नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल अगर आप IT से आपने बैचलर्स करी है तो आपको IT का ही कोर्स लेना पड़ेगा मास्टर्स में। तो ये दो पॉइंट हो गया भाई। तीसरा पॉइंट इसी से रिलेटेड है भाई, अगर आप बैचलर्स करते हैं तो बैचलर आपकी होती है मतलब 3 से 4 साल की और मास्टर्स होती है भाई 1.5 से 2 साल की। बैचलर्स की फीस जो मतलब ऑन एन एवरेज अगर लेके चलते हैं तो वो $25,000 से $30,000 मतलब ऑन एन एवरेज। वो डिपेंड भी करता है भाई आपका कौन सा कोर्स है या कौन सी यूनिवर्सिटी, बट मैं एक एवरेज अमाउंट ले रहा हूँ तो ठीक है। फॉर एग्जाम्पल 30,000 ले लेते हैं पर ईयर बैचलर्स की। तो भाई अगर 3 साल का होगा तो $90,000, अगर 4 साल का हो गया तो $1,20,000। और यही अगर आपका कोर्स भाई मास्टर्स है तो भाई अगर फॉर एग्जाम्पल एवरेज फीस ले लेते हैं भाई फिर से $30,000, तो आपका वो डबल कर लो भाई $60,000, मतलब 50 से 60,000 डॉलर हो जाएगा 1.5 से 2 साल में, ठीक है। तो वही अमाउंट का भी मतलब काफ़ी फ़र्क आ जाता है भाई। अब चलते हैं भाई नेक्स्ट पॉइंट पे, तो भाई अर्ली एक्सपोजर, जो कि भाई बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। जब +2 करता है, मैं अपना एग्जांपल लेता हूँ, मैं +2 करके आया हूँ यहाँ पे, एक अपॉर्चुनिटी मिलती है कि भाई जब जैसे मान लो +2 वाला बच्चा, मैं भी जब यहाँ आया था तो 19 साल का था, ठीक है, 19 ईयर्स भाई, मतलब एक अपॉर्चुनिटी मिल जाती है कि भाई हाँ बच्चे पास टाइम होता है, 19 साल का होता है, बैचलर्स अपनी 3 साल की कंप्लीट करता है तो वही भाई 22 से 23 साल का हो जाता है, ठीक है। तो उसके पास इनफ टाइम होता है भाई आगे अपना मतलब वर्क परमिट कंप्लीट करके PR वगैरह लेने के लिए, ठीक है, इजीली। मतलब जब तक एज़ कम्पेयर टू जो आप मास्टर्स वाले के लोगे तो वो मतलब कंपेयर करो तो मतलब फ़ायदे में वही रहेगा जो +2 करके आया है। साइड में देखोगे भाई जो बैचलर्स करके आ रहा है, ठीक है, उसकी एज ऑलरेडी 22 से 23 साल है, यहाँ आएगा मास्टर्स कंप्लीट करेगा 2 साल की, 25 26, फिर TR complete करेगा तो मतलब 27 28 साल मतलब आराम से मान के चलो, ठीक है, हो जाएगा, ठीक है। मैं लेकिन बट इसमें एक छोटा सा मतलब ट्विस्ट है, ठीक है, जो मतलब जिनकी एज 20 से 25 साल की होती है उनको PR में एज के पॉइंट कम मिलते हैं, बट जिनकी एज 25 से 30 साल की होती है उनको PR के पॉइंट 5 पॉइंट ज़्यादा मिलते हैं। तो भाई इस चीज़ में मास्टर वाले फ़ायदे में रहते हैं। उनकी एज 25 प्लस, ये तो ऑब्वियस सी बात है, 25 प्लस हो जाएगी तो उनको 5 पॉइंट एक्स्ट्रा मिलते हैं PR के लिए, तो ठीक है। मतलब PR easy दोनों, मतलब दोनों हो जाते हैं, पर मतलब थोड़ा उसमें उस टाइम अप्लाई करते टाइम वो हो जाते हैं। पर अगर वैसे ऑल ओवरऑल देखें तो जो +2 करके आते हैं वो जल्दी PR हो जाएंगे। उसके नेक्स्ट पॉइंट आता है भाई कि बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये वाला, ठीक है, ये पहले बोलना चाहिए था पर मैं लास्ट में बोल रहा हूँ, पता नहीं क्यों। तो ये वाला जो पॉइंट है वो भाई +2 करके जो बच्चे आते हैं, ठीक है, वो उन्होंने बाहर कुछ नहीं देखा होता है। यहाँ पे आके हर एक चीज़ खुद से मैनेज करनी होती है। घर पे होते हैं सारा ऐसे समझ लो ऑटोमेशन पे लगा हुआ है, खाना मम्मी ने दिया खा लिया, पैसे पापा ने दिए खर्च कर लिए, मम्मी ने कपड़े धोए पहन लिए, ठीक है, घर मम्मी पापा बहन भाई जो मतलब इतना ज़्यादा नहीं होता कि भाई सफाई वफाई करना या ये सारी चीज़ें। तो बट यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया आके भाई खुद की लॉन्ड्री भी खुद करनी है, खाना भी खुद बनाना है, कपड़े लॉन्ड्री तो कपड़े हो गए भाई, घर भी खुद साफ़ करना है और अपने फाइनेंशियल्स भी जो है खुद मैनेज करना है, जॉब पे भी जाना है, यूनी भी जाना है, तो बहुत सारी चीज़ें खुद मैनेज करनी पड़ती हैं, तो जो बहुत सारे बच्चे नहीं कर पाते हैं, ठीक। तो मेरे मतलब मैंने जो बच्चे देखे हैं वो मैंने इतने तक देखे, मतलब +2 करके आए, उन्हें इवन ये नहीं पता कि भाई ट्रेन से कैसे जाना है, बस से कैसे जाना है, ठीक है। यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया में नहीं, मतलब ट्रेन से, मतलब ट्रेन तो यार नॉर्मल चीज़ है, हर कंट्री में है, तो वो चीज़ भी नहीं आती है, बस सोचो लो ठीक है तो सेम बट फिर भी नहीं आते, ये बेसिक सी चीज़ है, ठीक है। तो ये एक छोटा सा एग्जांपल दिया, और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो यहाँ पे बच्चे मतलब इमेच्योर बच्चे नहीं कर पाते। अब ऐसा नहीं सारे बच्चे इमेच्योर होते हैं, ठीक है, बहुत सारे बच्चे मतलब हम समझदार नहीं है, हमें कंसीडर मत करो, हमने बहुत नादानी करी, मतलब बहुत नादानी का मतलब बहुत सारी गलतियाँ करी, ठीक है। पर अगर देखा जाए तो भाई गलती करके ही इंसान सीखता है। जब एक्सपीरियंस होगा, सारी चीज़ें खुद मैनेज करोगे तभी मतलब अच्छा सीखने को मिलेगा, प्रेशर आएगा, सारी चीज़ें खुद हैंडल करोगे तो सीखने को मिलेगा, एक बेटर लाइफ स्टाइल आगे मिल जाएगी। बट बच्चा खुद भी सोचे और पेरेंट्स भी सोचें जो मतलब इतने ज़्यादा कैपेबल नहीं है, खुद को इतना ज़्यादा बाहर ज़्यादा नहीं निकले हैं और इतना ज़्यादा प्रेशर नहीं हैंडल कर सकते, पेरेंट्स बहुत अच्छे से जानते हैं अपने बच्चे को, तो उनको प्लीज़ से प्लीज़ मतलब एक रिक्वेस्ट समझ लीजिए, बाकी आपकी मर्ज़ी है। वेट अनटिल मतलब थोड़ा बहुत मैच्योर हो जाए, चाहे भले ही बैचलर्स के बाद भेजना पड़े, ठीक है। मैं बस मतलब एक सजेशन है, मेरा अपना ओपिनियन है, मैं कोई वो नहीं कर रहा हूँ। बट जो बैचलर्स ऑलरेडी करके आते हैं, मतलब एक थोड़ा मतलब मैच्योरिटी होती है, क्योंकि उन्होंने मतलब कॉलेज लाइफ देखी होती है, घर से बाहर वाला ज़्यादा एज़ कम्पेयर टू +2 वाले बच्चे के घर से ज़्यादा वो निकले हुए होते हैं बैचलर्स वाले, तो उनको ज़्यादा मतलब थोड़ा एक्सपीरियंस होता है बाहर बाहर का, तो उनकी मतलब ईजी हो जाता है यहाँ पर आके। तो मेरा यही ओपिनियन है भाई कि थोड़ा मतलब मैच्योरिटी हो जाए, मतलब मैच्योरिटी हो बच्चे में तभी आए, क्योंकि मतलब एक दो बच्चे मैंने ऐसे देखे हैं जो मतलब होम सिकनेस की वजह से भी घर मतलब ये है कि भाई घर पहुंच जाए, ठीक है, वापस इंडिया जाने के लिए रेडी है, ठीक है। तो वो चीज़ समझो, यहाँ पे भाई कोई नहीं होता, खुद को संभालना पड़ता है, ठीक। तो बस इस चीज़ को थोड़ा सा कंसीडर कर लें। बाकी फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। कोई और चीज़ हो तो भाई कमेंट डाउन कर देना। हाँ जी भाई, तो पिछली वीडियो में मैंने एक कमेंट देखा था भाई, डेली व्लॉग समथिंग ऐसे करके, मतलब डे का व्लॉग, पता नहीं डेली व्लॉग ऐसी था, तो वो ज़रूर से ट्राई करेंगे आगे। अभी फ़िलहाल कंटिन्यूटी बनाने की कोशिश कर रहे हैं, अगर मतलब सक्सेसफुल होप सो हो जाए, कंटिन्यू मतलब कंटिन्यू रहे, हम वीडियो डालते रहें तो ज़रूर से लेके आएंगे। सो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय।